नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखना हुम्योपेथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे चमकदार बालों की हर कोई चाहता है उसके बालों में चमक ओशाइन हो क्योंकि बाल वास्तव में खुबसूर्ती का एक आयाम होते हैं खास्तोर से महिलाओं के लिए तो उसमें जो चमक होती है ये ओवर आल आपकी गुड हेल्थ के विशाय में बताती है हम लोग इसके लिए बहुत प्रयास करते हैं बजार से महिले से महिले से महिले जल लाते हैं लेकिन फिर भी हमारे मन में असहष्ता रह जाती है कि हमारे बाल रेसम जैसे चमकदार या सिल्की नहीं हुए हम आपको बताते हैं साथियों ऐसा एक अचूग घरिलो नुसका जिससे आप घर में रखे समान से अपने बालों में वही चमक ले आएंगे जिस चमक की आप ख्वाइश रखते हैं आपकी इस इच्छा को पूरा करने का बहुत अध्भूत नुसका हम आपको साथियों बताते हैं यहाँ साथियों इसलिए भी अच्छा है कि जो आप बजार से समान खरीद के लाते हैं वो कही न कहीं आपको नुकसान पहुचाता है आपके बालों को खराब करता है उसका वियर इंटियर करता है लेकिन जो आप घर के समान को इस्तमाल करते हैं वहाँ क्योंकि आपका आहार होता है उसको आप खाने में इस्तमाल कर सकते हैं जिस चीज को शरीर में आप अंदर खाने में इस्तमाल कर सकते वो आपके शरीर को कैसे नुकसान पहुचाएगा। तो हम आपको बताते हैं बहुत अचूप घरेलो नुस्खा जो आपके खाने से पोसड को ठीक कर सकता है तो लगाने से भी आपको नुकसान नहीं करेगा तो पेश है सातियों अद्बुत नुस्खा खास तोर से हमारे समाज की महिलाओं के लिए क्योंकि वहाँ इसके लिए जारा चिंतित रहती हैं जो आपके बालों को सिल्की और शाइनी कर देगा इसके लिए सातियों आपको कुछ जादा नहीं करना है आपको एक केला लेना है केला यानी बनाना हम सब जानते हैं आप एक केला लीजे उसको मैश कर लीजे उसको आप पेश्ट के रूप में बना लीजे उसमें आप तीन चम्मच दूद डाल दीजे अगर दूद कच्चा हो गाय का तो अच्छा है अगर ना हो तो जो आपके पास उपलब्द है उसको आप तीन चमच तीं टी स्पून आप उसमें मिल्क डाल दीजे और आप उसमें डाल दीजे तीन टेबिल स्पून शहद हनी यानि तीन बड़े चमच शहद इस सल्यूशन को आप पूरा मिक्स कर लिजे और mix करके इसको आप अपने बालों में लगा लिजे जड़ों से पूरा लगा लिजे पूरे बालों में इसको आप 20 मिनिट सर पे लगा छोड़ दीजे 20 मिनिट बाद आप इसको कुनगुने पानी या माइल्ड सैंपू से धो लिजे आप देखेंगे साथियों कि आप के बाल बहुत सिल्की हो गए दुनिया का सबसे अच्छा कंडिस्नर भी वह काम नहीं कर पाएगा जो आपका केला दूद और शहरत का मिक्षर कर लेगा आप इस मुश्के को सातियों करिएगा एक और बात आपके मन में आ सकती है दो बाते आपके मन में आ सकती हैं एक बात प्रोटीन बहुत होता है। दूसरी बात जो आपके मन में आ सकती है कि जब हम अंडा लगाते हैं तो हमारे बड़ी दुरगंद आने लगती है बालों से बड़ी बुरी सी महक आने लगती है इसका साथ यह उपाई यह है कि आप इस पूरे नुस्के को करने के बाद अपने बालों को नीबु पानी से धो दोले और उससे अपने बालों को धोले तो जो अंडे की दुरगंद है एक की दुरगंद है वह आपको परिशार नहीं करेगी आप इस नुसके को करिएगा साथियों आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप हमारे वाटसाइप नंबर ये यूटूब नोटिफिशन में अपनी अपने साथियों से सब्सक्राइब करने को प्रेदित कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे निया वीडियो योहीं प्राप्ट करते रहेगा आपका साथियों इत्ती देर हमाएं साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कर दो प्रॉबादब कर दो प्रॉब प्रॉब कर दो बड़ाने बड़ाने हैं बाइ बाइ बाइ